Hi friend, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए फिर से एक नए डिज़ाइन का toran patti बनाने के लिए लाई हूँ। तो देखिए, उसे बनाने के लिए मैंने ये पैरेट ग्रीन और ये रेड कलर वूल ले लिया है और दस नंबर की क्रोशिया। तो चलिए हम toran patti बनाना स्टार्ट करते हैं। हमें पैरेट ग्रीन कलर का वूल लेकर इस तरह से एक नॉट लगा लेना है और फिर इसमें हमें ट्वेंटी चैन बनाना है, बीस चैन। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। ये देखिए हमने बीस चैन बना लिया। अब यहाँ से हमें एक, दो, तीन, चार, चार चैन को स्किप करके पाँचवें नंबर चैन में इस तरह से हमें एक डबल क्रोशिया करना है और एक जो हमने ये चैन बनाया था एक वो दो डबल क्रोशिया हो गया। फिर ऐसे ही नेक्स्ट चैन में फिर एक बार डबल क्रोशिया, फिर ऐसे नेक्स्ट में एक बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये सोलह चैन में ऐसे ही सोलह बार डबल क्रोशिया करते हुए ये पूरा लाइन कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए नेक्स्ट चैन में फिर से ऐसे ही एक बार डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में ऐसे ही हर एक चैन में हमें एक एक बार डबल क्रोशिया करते हुए ये लाइन कंप्लीट कर लेना है। सेम उसी तरह से हमने ये सोलह चैन के ऊपर सोलह डबल क्रोशिया और एक यहाँ पे जो हमने ये थ्री फोर चैन स्किप किया था एक वो टोटल हमारा ये सत्रह डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पे देखिए हमें एक दो तीन, तीन चैन बना के इसे टर्न करना है और फिर हमें तीन डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेना है। एक, दो और एक ये तीन। ये देखिए हमने तीन डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया कर लिया और एक जो हमने यहाँ पे ये तीन चैन लिया था एक ये चार डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चैन बनाना है और नीचे से एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया स्किप करके पांचवें डबल क्रोशिया के ऊपर हमें इस तरह से सिंगल क्रोशिया से इसे बंद कर देना है। फिर एक दो तीन चार, चार चैन बना के फिर एक दो तीन चार नीचे से चार डबल क्रोशिया स्किप करके पांचवें डबल क्रोशिया के ऊपर से ये देखिए हमें फिर से ऐसे इस साइड भी ऐसे चार डबल क्रोशिया कर लेना है। जैसे हमने उस साइड किया है सेम उसी तरह से हमें इस साइड भी ऐसे ही चार डबल क्रोशिया कर लेना है। ये देखिए हमने इस साइड भी चार डबल क्रोशिया कर लिया इस तरह से। अब यहाँ पे एक दो तीन ऐसे तीन चैन बनाना है और फिर टर्न करना है और फिर ये जो हमने चार डबल क्रोशिया किया है सेम इसी तरह से हमें ये चार डबल क्रोशिया करना है।
तीन और एक ये चार। ये देखिए हमने चार डबल क्रोशिया कर लिया। अब फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन, फिर इस तरह से देखिए हमें ट्रिपल क्रोशिया करके लेना है। और यहाँ पे ये जो हमने सिंगल क्रोशिया से बंद किया है इसी जगह पे हमें देखिए यहाँ पे तीन बार एक एक बार ऐसे ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। एक, फिर इसी जगह पे दो, फिर इसी जगह पे एक बार और, देखिए एक, दो, तीन, तीन ट्रिपल क्रोशिया हो गया। अब फिर हमें एक, दो, तीन, चार, चार चैन बना के फिर सेम इस साइड हमें जैसे नीचे हमने चार डबल क्रोशिया किया है सेम उसी तरह से फिर से हमें इस साइड ऐसे ही चार डबल क्रोशिया करते हुए ये लाइन बना लेनी है। ये देखिए हमने चार डबल क्रोशिया कर लिया। अब फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बना के टर्न करना है। फिर ऐसे ही सेम इसी तरह से एक, दो और एक जो हमने चैन बनाया है तीन और एक ये चार, ऐसे चार डबल क्रोशिया, फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन, फिर ये जो हमने तीन ट्रिपल क्रोशिया किया है इसी के बीच वाले ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से हमें सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन और फिर इस साइड हमें फिर से सेम जैसे हमने नीचे चार डबल क्रोशिया किया है सेम उसी तरह से हमें फिर से ऐसे चार डबल क्रोशिया कर लेना है। देखिए तीन और एक ये चार, हमने चार डबल क्रोशिया कर लिया इस तरह से। फिर एक, दो, तीन चैन, फिर टर्न करना है। फिर सेम ऐसे जैसे हमने नीचे चार डबल क्रोशिया बनाया है सेम उसी तरह से ऐसे चार डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए चार हो गया। फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन, फिर ऐसे ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है और फिर ये जो हमने सिंगल क्रोशिया किया है वहाँ पे हमें इस तरह से तीन बार ट्रिपल क्रोशिया करना है। देखिए एक, दो, तीन, फिर ऐसे दो बार धागे लपेटने हैं, फिर एक इसी जगह पे फिर तीन बार ऐसे ट्रिपल क्रोशिया। ये देखिए तीन हो गया। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, चार चैन, फिर इस साइड ऐसे ही चार बार डबल क्रोशिया कर लेना है। एक, दो, तीन और एक ये लास्ट में चार। ये देखिए हमने चार डबल क्रोशिया कर लिया। अब जैसे मैंने आपको ये दो लाइन ऐसे रिपीट करते हुए बताया है, सेम इसी तरह से यही दो लाइन रिपीट करते हुए हमें ये पूरी toran patti बना लेनी है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से पूरी toran patti बना के फिर दिखाती हूँ। सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये पूरी toran patti बना लिया है। मैंने इसे अपने डोर के अकॉर्डिंग बनाया है। आप अपने डोर के हिसाब से आपको जितना लंबा चाहिए आप बना लीजिएगा। ये थर्टी एट इंच के गेट के लिए मैंने बनाया है। अब यहाँ पे देखिए लास्ट में हमें क्या करना है, जैसे हमने स्टार्टिंग में सत्रह डबल क्रोशिया किया है सेम उसी तरह से हमें लास्ट में भी करना है। तो उसके लिए हमें ये तीन चैन ऐसे बना के टर्न करना है। फिर ऐसे ही ये जो हमने चार डबल क्रोशिया बनाया है इसके ऊपर सेम इसी तरह से चार डबल क्रोशिया करना है। और फिर ये जो हमने चार चैन बनाया है यहाँ पे, ऐसे हर एक चैन के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया करते जाना है। देखिए छः, एक सात, फिर यहाँ पे एक आठ, फिर यहाँ पे एक बीच में नौ, फिर यहाँ पे एक दस, फिर यहाँ पे एक ग्यारह, बारह, देखिए बारह हो गया, एक यहाँ पे तेरह और एक चौदह, पंद्रह, सोलह और एक ये लास्ट में सत्रह। ये देखिए हमने सत्रह डबल क्रोशिया ये देखिए लास्ट में भी कर लिया। अब यहाँ पे एक चैन बना के हमें वूल को कट कर देना है। इस toran patti के चारों तरफ से बॉर्डर बनाना है, तो उसके लिए मैंने ये रेड कलर का ऊन नॉट लगाकर क्रोशिया पे ले लिया है। अब यहाँ पे देखिए हमें कॉर्नर पे इसे ज्वाइंट कर लेना है और फिर इसमें देखिए एक दो तीन, तीन चैन बना के फिर यहाँ पे तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से बंद कर देना है। फिर एक दो तीन, तीन चैन बना के फिर तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से बंद करना है सिंगल क्रोशिया के साथ। फिर एक दो तीन, तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से हमें इसे बंद कर देना है। फिर ऐसे ही एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद करना है। फिर ऐसे एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे इसी तरह से हमें इसे तीन तीन चैन के साथ ऐसे सिंगल क्रोशिया से बंद करते हुए ये पूरा बॉर्डर बनाना है। ये देखिए इस तरह से। फिर एक दो तीन, तीन चैन, फिर यहाँ से पे सिंगल क्रोशिया से बंद करना है। फिर एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। फिर एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। फिर एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से हमें बंद करना है। इसी तरह से हमें ये पूरा बॉर्डर बनाकर कंप्लीट करना है। तीन तीन चैन के साथ ऐसे सिंगल क्रोशिया से बंद करते हुए फिर एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद करना है। फिर एक दो तीन चैन, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। इसी तरह से मैं आपको चारों तरफ से ये बनाकर फिर दिखाती हूँ। इसी प्रोसेस से मैंने ये चारों तरफ ऐसे ही पूरा बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लिया है। और लास्ट में देखिए यहाँ पे हमने ये इसे ज्वाइंट कर लिया है। अब यहाँ पे हमें देखिए एक चैन बनाकर वूल को कट कर देना है इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा वूल है उसे हमें देखिए इस तरह से पीछे की तरफ से खींच लेना है इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा है उसे हमें इस तरह से कट कर देना है। toran patti बनके रेडी हो गया है फ्रेंड। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।